Hello friends, welcome to learning upfront investing. दोस्तों, आज हम स्पेशलिटी केमिकल्स के four microcap multi bagger stocks लेके आए हैं और इन सभी microcap stocks का मार्केट कैपिटल 1000 करोड़ से भी कम है, यानी कि ये बहुत छोटे स्टॉक्स हैं और आप समझ ही गए होंगे इनका रिस्क लेवल। दोस्तों, रिस्क कोशेंट काफी हाई है और रिवॉर्ड भी काफी हाई है, तो आप अपने रिस्क रिवॉर्ड के रेशो के अकॉर्डिंग इनमें प्ले करके चल सकते हैं। और दोस्तों, ये सभी स्टॉक्स काफी डाइवर्सिफाइड है क्योंकि ये सेम सेक्टर से बिलोंग करने के बावजूद इनका प्रोडक्ट पोर्टफोलियो एक दूसरे से काफी डिफरेंट है। तो अगर आप इन सभी में थोड़ा-थोड़ा इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो आप इस तरह से भी प्लान कर सकते हैं। तो दोस्तों, इन्वेस्टमेंट स्ट्रेटजीज के बारे में कुछ और डिटेल्ड इंफॉर्मेशन जानेंगे इस वीडियो के बीच में। तो दोस्तों, स्टार्ट करते हैं अपने फर्स्ट स्टॉक से और हमारे फर्स्ट स्टॉक का टेक्निकल चार्ट आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं। दोस्तों, इसका ये लेवल जो 150 के आसपास का है, आप देख सकते हैं ये कितना क्रूशियल लेवल है। यहाँ पे इसने कितनी बार कितना सपोर्ट लिया है, आप देखिए यहाँ पे इसने सपोर्ट लिया है और काफी लंबे समय तक कंसोलिडेट किया है और फिर से स्टॉक वही पैटर्न पे चल रहा है और फिर से यही कंसोलिडेट कर रहा है, फिर से ब्रेक ब्रेकआउट लिया है और उसके बावजूद same pattern after repeated repeated and repeated. तो over and over again same pattern को स्टॉक फॉलो कर रहा है, ऊपर जा रहा है ब्रेकआउट देके और फिर धीरे धीरे कंसोलिडेट करने के बाद धीरे धीरे नीचे आ रहा है। तो दोस्तों, अब यहां से ये अपने बहुत इंपॉर्टेंट सपोर्ट पे आया हुआ है 150 के आसपास। तो देखना ये है इसमें ब्रेकआउट होता है या फिर ये थोड़ा और कंसोलिडेशन मोड में जाता है। तो दोस्तों, अगर इसमें ब्रेकआउट होता है तो ये इजीली 190 के आसपास को टच कर सकता है। तो कुल मिला के हम ये कहना चाहते हैं कि स्टॉक इस टाइम अपने बहुत इंपॉर्टेंट और क्रूशियल सपोर्ट पे ट्रेड कर रहा है। और आप आरएसआई भी देख सकते हैं, इसका आरएसआई 40 के आसपास देखने को मिल रहा है। तो अगर आप थोड़ी बहुत quantity micro cap chemical sector के microcap stocks में इन्वेस्ट करने की सोच रहे हैं तो आप इस लेवल पे भी, यानी कि करंट बाइंग प्राइस पे भी इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। दोस्तों, मार्केट कैपिटल देखिए, ओनली 182 करोड़। तो फ्रेंड्स, इन छोटे-छोटे स्टॉक्स की खासियत ये होती है कि इनका मार्केट कैपिटल बहुत जल्दी डबल हो जाता है, ट्रिपल हो जाता है, फोर टाइम्स हो जाता है और साथ में उसी पेस पे बढ़ता है आपका इन्वेस्टेड अमाउंट।
और दोस्तों इनमें करेक्शन भी उसी स्पीड से आता है, यानी कि हाई रिस्क भी और हाई रिवॉर्ड भी। तो आप अपने रिस्क एपेटाइट के हिसाब से इसमें investment प्लान कर सकते हैं। स्टॉक पीई की देखें तो 20 का है, करंट प्राइस 148 का है और ऑल टाइम हाई देखिए 270 रुपीस का इसका ऑल टाइम हाई है। और अभी ये अपने ऑल टाइम हाई से अच्छे खासे डिस्काउंटेड प्राइस पे हमको मिल रहा है। इनफैक्ट इतना ही नहीं दोस्तों, ये स्टॉक अपने 200 डे मूविंग एवरेज से भी डिस्काउंटेड वैल्यू पे ट्रेड कर रहा है, आप देख सकते हैं। और आर ओ सी ई देखिए 21.8 यानी कि अप्रोक्सीमेट 22% का है। आर ओ ई भी 16% का है, 16.4%। तो छोटे से स्टॉक की मार्केट कैपिटल 182 करोड़ है और आर ओ सी ई और आर ओ ई बहुत हाई माना जाएगा। और प्रमोटर होल्डिंग्स देखिए 74.2% और PEG ratio it is under 1, so clearly stock is undervalued. तो मूविंग ऑन, सेल्स ग्रोथ देख लेते हैं। मार्च 2018 से लेके अब तक इसकी सेल्स 42.38 करोड़ से बढ़ते बढ़ते हो गई है 82.10 करोड़। ऑपरेटिंग प्रॉफिट 8 करोड़ यानी कि 7.98 करोड़ से बढ़ते बढ़ते हो गए हैं 15.82 करोड़। और ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन इसके 19.27 के हैं, तो काफ़ी प्रॉफिटेबल बिजनेस है। प्रॉफिट बिफोर टैक्स की बात करें तो 2.55 करोड़ से बढ़ते बढ़ते हो गया है 12.45 करोड़। वहीं नेट प्रॉफिट 1.5 करोड़ से बढ़ते बढ़ते हो गया है 9.05 करोड़। तो अगर बिगर पिक्चर देखें, लॉन्ग टर्म की सोचें, तो दोस्तों इसका sales, profit, operating profit margin, PBT, net profit सब कुछ बढ़ता ही जा रहा है। लेकिन उसके बावजूद स्टॉक अभी हमें काफ़ी इंपॉर्टेंट सपोर्ट पे अवेलेबल है, ऊपर से काफ़ी अच्छे खासे डिस्काउंट पे हमको मिल रहा है। तो फ्रेंड्स कुछ हिस्टोरिकल डेटा देख लेते हैं। Sales growth in last 10 years 15%, in last 5 years 9%, last 3 years 17% और लास्ट ईयर 24%। तो फ्रेंड्स लास्ट 5 ईयर की थोड़ी सी डेंटेड है, बट इसने कमबैक काफ़ी स्ट्रॉन्ग किया है। और अगर कंपाउंडेड प्रॉफिट ग्रोथ देखें लास्ट 10 ईयर्स की 23%, लास्ट 5 ईयर्स की 38% एंड लास्ट 3 ईयर्स की 54% देखने को मिल रही है। ROE return on equity last 5 years में 15%, लास्ट 3 ईयर्स में 18% और लास्ट ईयर में 16%। वहीं स्टॉक प्राइस CAGR last 3 years में 88% और अभी अपने ऑल टाइम हाई से अच्छे खासे डिस्काउंटेड प्राइस पे मिल रहा है, जो ऑलरेडी हम डिटेल में डिस्कस कर चुके हैं। तो दोस्तों स्टॉक का नाम है पार ड्रग्स एंड केमिकल्स लिमिटेड और which is engaged in manufacturing of active pharma ingredients that is API and fine chemicals for domestic and international markets.
अगर आप हमारे चैनल चैनल के रेगुलर व्यूअर्स हैं तो हमने एक्टिव फार्मा इंग्रेडिएंट्स ये क्या चीज़ होते हैं, कहाँ यूज़ होते हैं, इनका एक वीडियो में बहुत डिटेल से डिस्कशन किया था। दोस्तों active pharmaceutical ingredients actually salt होते हैं जो मेडिसिन में यूज़ होते हैं। तो यानी कि एक मेडिसिन का जो इम्पोर्टेंट एक्टिंग एजेंट होता है, बहुत इंपॉर्टेंट एजेंट होता है, वो एपीआई ही होता है, जिसको हम मेडिकल टर्म्स में सॉल्ट भी बोलते हैं। थोड़ा और डिटेल में जाने तो, तो company currently produces an entire range of antacid molecules and the production portfolio comprises of 18 APIs and 10 fine chemicals. It is one of the largest manufacturer of magnesium. तो दोस्तों मैग्नीशियम की ये one of the largest manufacturer है और ऐसे ऐसे पॉइंट्स आपको बहुत बारीकी से समझने चाहिए। दोस्तों छोटी सी कंपनी है और उसके बावजूद ये मैग्नीशियम की largest, one of the largest manufacturers है और कंपनी का बिजनेस इंडिया में ही नहीं, इंडिया से बाहर भी फैला हुआ है। तो ये एक छोटी सी कंपनी की अचीवमेंट है। तो ऑल इन ऑल कहने का मकसद ये है, इसका बिजनेस काफ़ी फ्यूचरिस्टिक हमें लग रहा है और साथ ही साथ बहुत डाइवर्सिफाइड बिजनेस में ये काम करती है। स्टॉक का नाम आप जान ही चुके हो, it is Par Drugs and Chemicals Limited. So moving on to our next stock now. हमारे नेक्स्ट स्टॉक का स्ट्रक्चर भी कुछ ऐसा ही है जो हमने लास्ट स्टॉक में देखा था। आप देख सकते हैं ये भी बिल्कुल इसी लाइन में, यानी कि 75 76 रुपीस पे कंसोलिडेट कर रहा है, साइडवेज मूव दिखा रहा है और अपने ऑल टाइम हाई से आप देख सकते हैं अच्छे खासे डिस्काउंट पे हमको अवेलेबल है। तो long term investors current market price पे इन्वेस्टमेंट करके चल सकते हैं। और हाँ दोस्तों, इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की सलाह जरूर लें। तो इसकी मार्केट कैपिटल देखिए, 737 करोड़ का मार्केट कैपिटल है, करंट प्राइस इज 76 रुपीज और ऑल टाइम हाई देखिए इसका 157, यानी कि ये अपने ऑल टाइम हाई से ऑलमोस्ट 50% के डिस्काउंट पे हमको मिल रहा है। R O C E is very high 36.1%, R O E is also very high 38.0% और पीईजी रेशो देखिए, clearly stock is under valued और प्रमोटर की होल्डर होल्डिंग्स देखिए 75% का स्टेक इसमें प्रमोटर्स का है और स्टॉक अपने 200 डे मूविंग एवरेज से विच इज 86.6 इससे भी काफ़ी डिस्काउंटेड प्राइस में ट्रेड कर रहा है। अब सेल्स देख लेते हैं दोस्तों, तो हम लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हैं, इसलिए हम लॉन्ग टर्म की प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट का चार्ट आपके सामने हर बार ओपन करते हैं। मार्च 2018 से लेके मार्च 2022 का डेटा यहाँ पे शो किया गया है। 353 करोड़ से बढ़ते बढ़ते सेल्स पहुँच चुकी है 824 करोड़, ऑपरेटिंग प्रॉफिट 36 करोड़ से बढ़ के 123 करोड़, ओपीएम परसेंटेज 10% से बढ़ के 15%, पीबीटी 2 करोड़ से बढ़ के 102 करोड़ और नेट प्रॉफिट 2 करोड़ से बढ़ के 80 करोड़।
तो फ्रेंड्स, सेल्स बढ़ रहे हैं, ऑपरेटिंग प्रॉफिट बढ़ रहे हैं, ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन की परसेंटेज बढ़ रही है, पीबीटी एंड नेट प्रॉफिट सब बढ़ रहे हैं, लेकिन स्टॉक अभी हमको डिस्काउंटेड प्राइस पे मिल रहा है। तो दोस्तों ये होता है real discount in stocks. Compounded sales growth last ten years में टू परसेंट, लास्ट फाइव ईयर में एटीन परसेंट, लास्ट थ्री ईयर में thirty percent and currently eighty one percent. तो ये धीरे धीरे आप देख सकते हैं ईयर ऑन ईयर बढ़ती ही जा रही है। अगर हम कंपाउंडेड प्रॉफिट ग्रोथ देखें तो लास्ट टेन ईयर्स में फोर्टीन परसेंट, लास्ट फाइव ईयर्स में one hundred sixteen percent, last three years में one hundred eighteen percent and currently eighty two percent. अगर हम रिटर्न ऑन इक्विटी देखें तो ये भी ईयर ऑन ईयर बढ़ती ही जा रही है। आप देख सकते हैं लास्ट टेन ईयर्स में नाइन परसेंट, लास्ट फाइव ईयर्स में सेवनटीन परसेंट, लास्ट थ्री ईयर्स में twenty three percent and last year में thirty eight percent. Stock price C A G R last ten years में नाइनटीन परसेंट, लास्ट फाइव ईयर्स में twenty eight percent, last three years में one twenty one percent and last one year में थर्टीन परसेंट। फ्रेंड्स, स्टॉक का नाम है Khaitan chemicals and fertiliser limited, which is engaged in manufacturing of single super phosphate fertilizers, sulphuric acid and its variants. तो इसी की यानी कि फर्टिलाइजर और सल्फ्यूरिक एसिड की स्पेशलाइजेशन ये करती है, इसी की डाउनस्ट्रीम डेरिवेटिव्स में ये डील करती है और ये ऑयल सीड्स भी बनाती है और विंड पावर की का भी बिजनेस करती है। अगर हम फर्टिलाइजर डिवीजन की बात करें तो company is the leading producer of single super phosphate SSP fertilizer. The fertilizer is available in popular brands name such as Khaitan single super phosphate and Utsav single super phosphate. तो दोस्तों आप देख सकते हैं छोटी सी कंपनी है और बिजनेस बहुत ज़्यादा इसका डाइवर्सिफाइड है। ये फर्टिलाइजर्स में भी है, सल्फ्यूरिक एसिड यानी कि स्पेशलिटी केमिकल्स में भी है, ऑयल सीड्स भी है और विंड पावर में भी ये डील करते हैं। तो फ्रेंड्स बिजनेस इसका काफ़ी डाइवर्सिफाइड है और मुझे पर्सनली काफ़ी पसंद है। स्टॉक का नाम है Khaitan chemicals and fertilizers limited. So moving on to our next stock now. हमारे नेक्स्ट स्टॉक का चार्ट आप देख सकते हैं, ये भी सेम ऑलमोस्ट सिमिलर मिलता जुलता पैटर्न फॉलो कर रहा है और अभी ये एक रेंज बाउंडेड ट्रेड में चल रहा है। तो दोस्तों आप देख सकते हो ये ऑलमोस्ट कहीं ना कहीं बॉटम बनाने की कोशिश कर रहा है और इसका मेन सपोर्ट जो आता है वो 252 के आसपास निकल के आता है और अभी ये 262 के लेवल पे ट्रेड कर रहा है। यानी कि अगर आप इंटरेस्टेड हो तो आप करंट मार्केट प्राइस पे भी थोड़ी बहुत क्वांटिटी बाय करके चल सकते हैं, क्योंकि ये अपने ऑल टाइम हाई से अच्छे खासे डिस्काउंटेड प्राइस पे अब हमको मिल रहा है। सो मार्केट कैपिटल देख लेते हैं, 812 करोड़ का मार्केट कैपिटल है। करंट प्राइस देखिए 264 करोड़ और इसमें दोस्तों 50% से भी ज़्यादा का डिस्काउंट हमको मिल रहा है ऑल टाइम हाई वैल्यू से।
ROCE is very strong 26.5 percent, ROE is also very strong 23.6 percent. Promoter holding almost 49 percent है, पीईजी रेशो 0.28 परसेंट है। तो फ्रेंड्स सभी स्टॉक्स काफ़ी अंडर वैल्यूड हैं और अपने ऑल टाइम हाई से डिस्काउंटेड प्राइस पे ट्रेड कर रहे हैं। इतना ही नहीं, अपने 200 डे मूविंग एवरेज से भी अच्छे खासे डिस्काउंट पे हमको मिल रहे हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे 200 डे मूविंग एवरेज है 312 और स्टॉक अभी हमको मिल रहा है 264 रुपीज़ में। तो बहुत अच्छे लेवल्स पे, बहुत अच्छी वैल्यूएशन पे स्टॉक हमको इस समय अवेलेबल है। तो जल्दी से हिस्टोरिकल डेटा चेक कर लेते हैं सेल्स और प्रॉफिट ग्रोथ का। तो लास्ट फाइव ईयर्स में 25 परसेंट की सेल्स ग्रोथ, लास्ट थ्री इयर्स में 25 परसेंट की सेल्स ग्रोथ एंड करंटली 37 परसेंट की सेल्स ग्रोथ। लास्ट फाइव इयर्स में कंपाउंडेड प्रॉफिट ग्रोथ है 68 परसेंट, लास्ट थ्री इयर्स में 24 परसेंट एंड लास्ट ईयर में 26 percent. Return on equity last five years में 32 परसेंट, लास्ट थ्री इयर्स में 29 परसेंट और लास्ट ईयर में 24 परसेंट। और स्टॉक का नाम है सिगाची इंडस्ट्रीज लिमिटेड। और अगर हम इसके बिजनेस मॉडल की बात करें तो it is one of the largest manufacturers of microcrystalline cellulose world wide and has three multi locational facilities in Telangana and Gujarat. तो दोस्तों ये माइक्रोक्रिस्टलाइन सेलुलोज में लार्जेस्ट मैन्युफैक्चरर है in the world, world wide. तो फ्रेंड्स ऐसे ऐसे बिजनेस मॉडल में आप जरूर इन्वेस्ट कीजिए जहां आपको देखने के मिलता है one of the leading manufacturer, one of the largest manufacturers या मोनोपोली स्टॉक्स जो होते हैं, मोनोपोली स्टॉक्स पे भी हम टाइम टू टाइम वीडियोस लेके आते हैं। तो दोस्तों बिजनेस मॉडल को समझिए, क्योंकि हमारे कई व्यूअर्स ऐसे हैं जो सिर्फ स्टॉक के नाम के पीछे भागते हैं और वो वीडियो को स्किप कर करके कर करके देखते हैं। तो दोस्तों जब तक आप बिजनेस मॉडल कंपनी का नहीं समझेंगे आप स्टॉक में कन्विक्शन नहीं बना पाएंगे और ना ही उस स्टॉक को होल्ड कर पाएंगे। एज अ रिजल्ट आप कहीं ना कहीं घबरा के स्टॉक से को लॉस बुक करके ही एग्जिट हो जाएंगे। लेकिन फ्रेंड्स अगर आप स्टॉक का बिजनेस मॉडल समझते हो, स्टॉक्स की स्ट्रेंथ समझते हो, तो आप कन्विक्शन बना पाएंगे, होल्ड कर पाएंगे। और इनफैक्ट आप अगर आपकी परचेजिंग के बाद स्टॉक डाउन आता है यानी कि करेक्ट होता है तो आप एवरेजिंग भी बहुत अच्छी तरीके से सिस्टमेटिकली कर पाएंगे। तो दोस्तों ये होता है बिजनेस मॉडल जानने का रिजल्ट। तो बिजनेस मॉडल जानना बहुत ही जरूरी है और खासकर अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड कर रहे हैं, आप लॉन्ग टर्म रिलेशनशिप बनाना चाहते हैं स्टॉक्स के साथ, तो फिर तो दिस इज मस्ट कि आप स्टॉक के बिजनेस मॉडल को बहुत अच्छी तरह से डिटेल में समझें।
और कुछ और डिटेल इसकी दी गई है। Sigachi Industries Limited is one of the leading manufacturers of cellulose based excipient industry in India. With over 30 years of experience, the company has a comprehensive product portfolio that enables it to hold a leading share in the market. तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कंपनी एक लीडरशिप होल्ड करती है in spite of being a micro cap stock. सोचिए दोस्तों, जब ये धीरे-धीरे स्मॉल कैप में कन्वर्ट होगा, मिड कैप में कन्वर्ट होगा, देन लार्ज कैप में कन्वर्ट होगा, तो ये आपको हजारों से लाखों परसेंट का रिटर्न बना के दे सकता है। तो दोस्तों, हमारा मेन मकसद है आपको स्टॉक्स के फंडामेंटल समझाना, टेक्निकल्स समझाना, बिजनेस मॉडल समझाना। लेकिन अगर आप इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो आप अपना खुद का एनालिसिस कीजिए या फिर अपने फाइनेंशियल एडवाइजर को संपर्क कर सकते हैं। स्टॉक का नाम आप जान ही चुके हो, it is Sigachi Industries Limited. So moving on to our next stock. हमारे नेक्स्ट स्टॉक का नाम है हिंदुस्तान एडहेसिव। और दोस्तों, ये भी काफी इंपॉर्टेंट सपोर्ट पे ट्रेड कर रहा है। आप देख सकते हैं दोस्तों, जब स्टॉक ऊपर जाता है, अगर वो कहीं पे रेजिस्टेंस शो करता है, देखिए जैसे ये लेवल है, यहाँ पे इसने रेजिस्टेंस शो किया जब ये ऊपर जा रहा था, टच करके नीचे आया, फिर से ऊपर गया, यहाँ रेजिस्टेंस लिया और फिर से वापस आ गया। लेकिन अब जब इस पॉइंट को टच किया तो इसने ब्रेकआउट दे दिया और ब्रेकआउट देने के बाद काफी अच्छी तेजी स्टॉक में देखने को मिलती है और फिर स्टॉक अपने ऑल टाइम हाई को टच कर जाता है। फिर धीरे-धीरे स्टॉक नीचे आता है और जो जहां पे उसने पहले रेजिस्टेंस लिया था वही पॉइंट स्टॉक का सपोर्ट बन जाता है, यानी कि वहां पे स्टॉक सपोर्ट ले लेता है। और यही लेवल अब एज अ सपोर्ट बहुत लंबे समय से स्टॉक को सपोर्ट दे रहा है। तो फ्रेंड्स, आप करंट मार्केट प्राइस पे भी बाइंग करके चल सकते हैं। अगर हम इसका आरएसआई देखें तो ये भी 40 के आसपास ही ट्रेड कर रहा है। मार्केट कैपिटल चेक कर लेते हैं। माइक्रो कैप स्टॉक है with market capital of 206 crore, current price 403 crore है। ऑल टाइम हाई इसका है 658 करोड़। स्टॉक पीई 16.3 का है। ROCE is very high at 20.2, ROE is also equally good at 25.5%. Promoter holdings काफी स्ट्रॉन्ग है at 68.5%. PEG ratio is under 1, 0.79, तो क्लियरली स्टॉक इज अंडर वैल्यूड। और आप देख सकते हैं ये स्टॉक भी अपने 200 डे मूविंग एवरेज से डिस्काउंटेड प्राइस में हमको मिल रहा है। तो फ्रेंड्स, हमने जितने भी स्टॉक इस वीडियो में कवर किए हैं सारे आपको बहुत अच्छी, बहुत चीप, सस्ती वैल्यूएशंस पे मिल रहे हैं, बहुत रीजनेबल वैल्यूज पे मिल रहे हैं, बहुत डिस्काउंटेड प्राइस पे मिल रहे हैं और वो भी अपने सपोर्ट पे। तो friends, if you want to plan investment in these stocks, you can consult your financial advisor before investing. Compounded sales growth last 10 year में 21%, लास्ट 5 ईयर में 43%, लास्ट 3 ईयर में 48%।
और currently 89 percent. Compounded profit growth in last 10 years 23%, in last 5 years 21%, in last 3 years 74% and currently 40%. Return on equity देख लेते हैं। लास्ट 10 इयर्स में 18%, लास्ट 5 इयर्स में 19%, लास्ट 3 इयर्स में 23% एंड लास्ट ईयर 25%। तो काफ़ी प्रॉमिसिंग है। सेल्स ग्रोथ भी, प्रॉफिट ग्रोथ भी, रिटर्न ऑन इक्विटी भी और स्टॉक प्राइस सीएजीआर भी। बहुत अच्छा रिटर्न इसने बना के दिया है अपने शेयर होल्डर्स को। आप देख सकते हैं लास्ट टेन ईयर्स में 42 परसेंट के कैगर, लास्ट फाइव ईयर्स में 37, लास्ट थ्री इयर्स में 68 एंड लास्ट वन ईयर में 55 परसेंट के कैगर से इसने अपने शेयर होल्डर्स को रिटर्न बना के दिया है। दोस्तों स्टॉक का नाम आप जान ही चुके हो, it it is Hindustan Adhesives Limited. और अगर हम हिंदुस्तान एडहेसिव्स लिमिटेड, जिसको हम स्टॉक शॉर्ट फॉर्म में बोलते हैं एच ए एल, इसका बिजनेस मॉडल आपकी स्क्रीन पे दिया गया है। It is source of leading edge pressure sensitive adhesive tape solutions backed by a team that stands by you as much as the product. So friends, काफ़ी रिलायबल ये अपने प्रोडक्ट को क्लेम कर रहे हैं। We know that right tape can make or break your entire process. Okay, और अगर इसके हम प्रोडक्ट पोर्टफोलियो की बात करें तो इसके प्रोडक्ट पोर्टफोलियो में है B O P P film, adhesive, paper core, boxes along with fully automated coated printing, slitting and packaging machine from Italy. तो फ्रेंड्स काफ़ी फॉरवर्ड और बैकवर्ड इंटीग्रेटेड है कंपनी <clears throat> और इनके आर एन डी लेवल्स भी काफ़ी स्ट्रांग है और in house R and D team है जो काफ़ी अच्छे से काम कर रही है। Hindustan Adhesives Limited has achieve market leadership performance consistency. तो फ्रेंड्स बिजनेस मॉडल समझिए, ये पॉइंट नोट कीजिए। Performance consistency and extremely competitive prices. Hindustan Adhesives Limited tapes offer superior performance, high tack, better cohesion, optimal elongation and great tensile strength. तो फ्रेंड्स स्टॉक काफ़ी डाइवर्सिफाइड है, packaging, taping and adhesive segment में काम करता है। और इस ग्रुप की कुछ और डिटेल आपकी स्क्रीन पे दी गई है, आप वीडियो को पॉज करके गो थ्रू कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स आपकी स्क्रीन पे दो बहुत इंपॉर्टेंट वीडियोस के लिंक दिए गए हैं, आप उन दोनों वीडियोस को एंड तक ज़रूर देखें। और दोस्तों आपको ये वीडियो कैसी लगी आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए। और फ्रेंड्स आप चैनल को सब्सक्राइब करना भूल जाते हैं, चैनल को याद से सब्सक्राइब कीजिए। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए good bye, take care and thank you for watching this video.